हेलो अप्रिवान वेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं आपके शाहर सेयर करने वाली हूं मेथी की कच्छोडी देख सकते हैं कि इतनी खस्ता और सॉफ्ट बनी है खाने में बहुत ही टेस्टी होती है तो चलिए मूब करते हैं वीडियो की तरफ तो यहां पर मैंने वन कप मेती लिया इसे अच्छे से क्लेन करके इस तरह से पानली कट कर लिया है आपको इस बात का ध्यान रखना कि इस टेम बिल्कुल भी नहीं यूज करना सिर्फ लीप को यूज करना है और इसको इस तरह से कट करना जिससे कि वह बहुत ही छोटे- जिससे कि मेती के पत्ते हैं वह थोड़ी से सॉफ्ट हो जाएंगे यहां पर मैंने लिया एक ग्रांडिंग जार और इसके अंदर एड़ करेंगी लहसुन की 7-8 कलिया तू मिर्च मिर्च आप अपनी टेस्ट के रिकॉर्डिंग डाल सकते हैं फाइनली चॉप्ट एक टोमे जीरा और कुछ धन्या के पत्ते अब इनको कबर करके हम ब्लैंड कर लेंगे तो कुछ इस तरह का पेस्ट जो है रेडी करना है तो यहां पर मैंने लिया है बाउल इसके अंदर मैं एड़ करूंगी टू कब गेहूं का आटा टू टेबली स्पून बेशन वन टीएसपी अमचुर पाउडर वन टीएसपी गरम मसाला वन टीएसपी हल्दी हाप टीएसपी अजवाइन उसको हाथों पी इस तरह से रखके अच्छे से क्रश कर लेंगे और मेथी के पत्ते जिससे साइड में रखा था नमक मिला के उसको इसमें एड़ कर देंगे अब इसमें एड़ करेंगे वन टेबली स्पून घी अब सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें एड़ करेंगे जो हमने पेस्ट रेड़ी किया थो उसको इसके अंदर डाल के इसको भी इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे आब इसे हमें dough की तरह ready करना है जिस तरह से हम कचोड़ी बनाते है normal उसी तरह का आठा हमें लगा के ready कर लेना है आब इसमें ठोड़ा ठोड़ा water add करऊंगी और इसे mix करती वे dough form में लाऊंगी तो यहां पर जो dough है विल्कुट ready हो चुका है कबर करके रख देंगे 15 मिनट के लिए जिससे सेट हो जाए त्यहां पर 15 मिनट कमप्टीट हो गया है इसे हम दुबारह से नीकल लेंगे जिससे की हमारा आटा थोड़ा सा अच्छे से गुच जाए अब इससे हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे और फिर एक पार्ट को लेके अच्छे से खूब मशल लेंगे जिससे की वो आटा जो है सौफ्ट हो जाए फिर इसकी हमें छोटी-छोटी लोईयां बनाती हैं जिस तरह से हम पूरी के लोईयां बनाते हैं उससे थोड़ी इसी बड़ी लोईयां बनाएं क्योंकि हम इसे कचवड़ी बना रहे हैं तो इस तरह से हम कट कर लेंगे तो इस तरह से लोईयों को मसल करके सौफ्ट कर लेंगे उसके बाद हम इसको हाथों पर रखके हलका सा फ्लैट कर लेंगे अब इसमें थोड़ा सा आइल एड़ करेंगे और इसे ब्रस की हर्प से सभी में अच्छे से स्प्रेड कर देंगे जिसे कि इनको बेलते समय यह स्टिक नहों और अच्छे से सॉप्ट बनी रहें इस तरह से पहले थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे उसके बाद इसे आपको प्रेशर देते हुए किनारों पर दवाना है बीच में इसको बिल्कुल नहीं प्रेस करना है किनारों से प्रेस करते हुए से बनाना है इस तरह से सब को रेडी कर लेंगे तो यहां ऑईल जो है अच्छे से गरम हो चुका है तो इसे हम फ्राई कर लेते हैं इसको डाल के इसमें अच्छे से प्रेस करेंगे जब एक तरफ से अच्छे से हो जाए तब इसे टर्न करके दूसरी तरफ पलट लेंगे तो आप देख सकते हैं कि पूरी जो है दोनों तरब से अच्छे से हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि इतनी फूली फूली और अच्छी सी दिख रही है तो ये खाने में बहुत टेस्टी आती है तो ये अच्छे से हो चुकी है अब इसको निकाल के हम दूसरी पूरी को प बनके रेडी है इसे आप जरूर ट्राइब करें अगर आपको वीडियो पसंद आया हूँ यूजफू लगा तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें शेयर करें और कमंड करके मुझे बताएं कि आपको कैसा लगा और मेरी चैनल पर फॉर्स टाइम आया है तो मेरी को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के साथ साथ ही बेल आइकन को भी प्रस करें जिससे मेरी लेटेस अपडेट आपको सबसे पहले मिले थांक्यू फॉर वाचिंग इस वीडियो